हेलो प्रेंट्स उन्नती कंपेटिशन क्लासिस में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत हैं मैं उमेज दोख सो हम बात कर रहे हैं इंगलिस सेक्शन की मॉप टेस्ट की ये मॉप टेस्ट का पार्ट फोर होगा इसमें मैं आपके सामने हाद 25 कुश्टन लेके आने वाला हूं ये वो सब कुश्टन हैं जो कई बार एक्जाम में पूछे गए ये सभी कुश्टन एक्जाम में कम से क आठ से दस बार तो पूशे गए तो इसलिए इन सभी कुश्टन की इंपोर्टेंस आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत अधिक इंपोर्टेंट रहुत रखती है ठीके दोस्तों आप एक काम करिए पैन और पेपर लेके बैठीए अपने आपको राइट आंसर के लि को कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे फिलीज बेजना मत बुलिएगा मैं उसके अपना फीडबैक दूँगा और ऐसा करने से क्या प्रॉफिट होगा सबसे बड़ा सवाल है कि प्रॉफिट किया है इसमें सबसे बड़ा प्रॉफिट आपका यह होगा कि आपका कर सकते हैं आपको तो इसके इसको देना हिछ तो क्या है तो अगर आप सिय वाले हैं या अब एक तेस्ट नहीं देते तो कोई दिखत नहीं है अगर आप कंपटेश्य के त्यारी कर रहे हैं चाहाब अगर यह वीडियो को पसंद है तो लाइक करना कमेंट बॉक्स में अपना स्कूर भेज़ना मच को अगर आप इस चैनल को फरस्टायल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना प्लिस मत भूलेगा सब्सक्राइब करना वीडियो के एंड में आप डिकाइड करना कि आपके आपके जितने भी प्राइड है जो कमपेटिशन के त्यारी कर रहा है उन तक इस वीडियो को शेयर करने को कष्ट प्रीज जरू करना है ठीक है देखिए कोश्चन नम्बर वन में क्यारा है एक्जाम में ऐसे ही आएगा पार्ट वन में बुलेगा करेक्ट्ली स्पैल्ट व करेंगे तरिया है यह है यह लीघ्ने खी इंपी यृइद बात है दोस्तों लेटियंट में हम लोग करने बकी नहीं होता लेटिन है दो इसिते ड Forsch night Charlie blond में थे वह क्या होती है है कि तो मैंने मौक टेस्ट 3 में कहा था कि कुछ वर्ड काफी गिने चुने वर्ड होते हैं जिनकों को मैक्सिम मार पूसता है जैसे आपका भूखे लेप्टिनेंट करना और सिग्रेट अगर आपने मौक टेस्ट देखा होगा तो उन सब की मैरे स्पैलिंग आपको कहा था कि आप डिक्षनेरी से चैप करना और उनको याद करना ठीक है तो यह वर्ड काफी स्टेंड वर्ड होते हैं तो एक्साम में पूछे जाते हैं काफी बार तो उनको याद करने में हर्ज कि अब देखिए तो बता दो नों कोश्च नंबर वान का जो राइट आंसर है वह एक लेटिन ठीक है ल आई ए यू टी ए एंड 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 टी लेटिन एंड ठीक है दोस्तों हरे कुश्चन पर अपने वीडियो को पॉस्ट करना खुद अटेंड करना उसकुश्चन क आप कितना सही देते हैं आंसर और कितना रॉंग उसके बाद ही आगे बढ़ना है ठीक है अब इस पर वीडियो को पॉस्ट कर लेजिए और अपना राइट अंसर में कर दो देखिए ये जो है ये एक्टुली है कर नल इसकी जो राइट स्पैलिंग होगी वह कि सी ओ लो एंड ये र ऑराइट जो आंसर है वहां एक कुश्चन नमबर थर्ड गोके गोके की राइट स्पैलिंग क्या होती है तो यहां पर बूके की राइट स्पैलिंग क्या होती है? तो यहां पर जो गूके की राइट स्पैलिंग होती है, इसका जो राइट आंसर है वो है D, B, O, U, Q, U, E, T इसका लोर्ड को तो लोघ्गे इसका पर जानाक आपको क्या इसको अच्छे सी यार्णो होगी है करेक्ट इसकी स्पैलिंग क्या होगी एब सी चाल ऑप्शन दिये हैं वीडियो को पॉस करिए और राइट अपना निकाली किसके राइट आंसर क्या होगा ठीक है कि मैं आपको बताना चाहूँगा इसका जो राइट आंसर है आपको छोड़त में हिंट देता हूं इसमें इसमें तीन लेटर दो बार रिपीट होते हैं तीन लेटर दो बार रिपीट होते हैं कि इसका हिंट है अगर आप देखिए डबल अन दो बार रिपीट हुआ डबल ट करना आपसे double M दो बार आया double T दो बार आया और double E दो बार आया तो इसका right answer क्या है A हमारी जो condition fulfill करता है वो के वल option A ही fulfill कर रहा है ठीक है बाकी सम्में double M है तो double T नहीं है या double E नहीं है ठीक है तो right answer क्या होगा हमारा इसमें 4 का A is the right answer ठीक है अब हम बढ़ते है question number 5 क्यों question number 5 cigarette जो लोग smoking करते हैं धुमर पान जो करते हैं तो वो जो cigarette होती है उस cigarette की spelling क्या होती है ठीक है A B C D 4 option दिये है वीडियों को पास कर ये right answer निकाल दिये उसके बाद में आपको बताता हूं कि इसका right answer इसका right answer जो है वो है B C I G E R E double T E ठीक है तो इसका right answer क्या हो गया B question number 6 part 2 idioms and phrases इसको बोलते हैं मुहावरे कॉक एंड बल स्टोरी क्या होती है यह एक्चली मन घड़त कहानी होती है अगर आप स्कूल से शुक्ति के बाद बच्पन में अपने दोस्ते यहां बैढ़ गया उसके आपने गेम खेल जाओ तीन शाए गंटे आप लेड़ घर पहुंचे और घर्लत इसमें पूछा कि अगर जाए तो तुमने कोई भान विबना दिया कि रस्त में जाए टाफिक था या बस नहीं मिले या कि आज एक्ष्टा क्यास बते ही टीशन आपकनी मतलब बहुत है कॉप एंड बल इस्टोरी मतलब मेड़ इस्टोरी होती है फार्ट इस्टोरी या जिसका रियालिटी से वह संबंध ना हो ठीक है यह कुशन जो है एक्जाम में कम से कौंद लास्ट फिप्टीन इयर में सस्ट के एक्जाम में दस से बारा बाद एडियम्स के रूप मरी कुशन काफी बार रिपीट होता है इसलिए मैंने स्मॉप टेस्ट में इसको रखा है दोस्तों ठीक है तो इसमें क्या होगा मेड़ इस्टोरी जो इस्टोरी तिन्यार करीद है तो इसका राइट अंसर क्या होगा सी ठीक है आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नॉम्बर सेव तो डाइए इन हार्नेस देखे इसका रखती होता है आखरी सांस तक कोई काम करना देखे अगर आपको इसका हिंदी बीनिंग पता एडियम्स का तो आप इसली ओप्शन में से चूज कर सकते हैं जैसे ए बी सीडी चार ओप्शन दिया आपसे पूछेओं कि इसका राइट आंसर क्या होगा तो टिक लगाएंगे बहुत जल्दी टू वर्क तिल डैथ अंतिम समय तर क्या है कार् है इन हार्नेस का राइट अंसर क्या है ए टू वर्क इन तिल डैथ ठीक है कोश्चन नुमर एट गेव इन करने लिए तक देके इन का मस्लब होता है तुम्हारा यह सैकर फॉर्म एक्षरी टिक लीशन ओंड़िव्स कर दो इसको कभी अपनको करनेकल लिए अग्जाम में घिविन देता है तो इसका मस्लब होता है थार मान लेना ठीक है और गेवप का मसलब क्या होता है किसी चोछ या मानले नां जो स्राइस्ट wichtig हो थो हमारी क्षाम डए और पर सुन करना स्टार्ट करना वाले थे उसमें अपने का बढ़िए सब्सक्षाल कर दो तो इसका राइन स्मोंन गया हिए और ही अत्मर्पनक सक्रदें तो इसका राइट अंसर से होगा सरेंडर कोश्चा नमबर नाइन टूथ एंड नेल तो इडियम होता है इसका जो सही जो अर्थ होता है अगर एक छोटा बच्चा होता है का बच्चा होता है अगर उससे होका परियास कर रहा है अपनी ताफर से परियास कर रहा है अपने गुस्ते को पूरी ताफर से तो इसका राइट क्या हूँगा बहुत एजी आपको हैं बल गया है तूथ और नेल बच्चे को बस क्या होता है तूथ और नेल होते हैं खुछ करने के लिए अपना गुस्सा परज़ेंट करने के लिए ठीक है तो टूथ और नेल का मत्तब होता है पूरी ताकत से तो एवी इस डीचार अप्शन दिया है रा मतलब भूण खुशह हो ना त्यूह इस चरज उस डीचा आप्सिए को सब्सक्राइब धग करो हो वह होगा से तो भी इल कोश्यों नुमर 11 कोश्यों में लावन कहता है हमसे है गलियों फोबिया देखिए फोबिया के तो मस्तों बहुता है बहुता है डर ठीक है यह पिए ओफ हाइट ऑप्शन भी एफ ए पिर ओफ लोग इसका राइटन से जोगा सी फिर ओफ पेंद दर जिसे डरना जैसे एक्जांबल होता है कुछ लोगो जो बिमार होते हैं डोक्टर पाश जाते हैं और डोक्टर अब उनके अंदर एक जो एक स्टोरी होती है डर उनके अंदर पैदा होना स्टाट जाता है इंजक्शन आगेगा इस बॉड़ी में चुबेगी डर दोगा बहुत ज्यादा तो यह डर होता है ना कोछी घटी नहीं है उससे पहले पेंद काफी दर दो रहा है उसको ठीक है तो इसको बोलते हैं सी फियर ओफ पीड कुश्चन नुम्बर 12 कुश्चन नुम्बर 12 हमारा डंकीज यह डंकीज यह देखिए यहां पर जो है अगर इसकी मीनिक को प्रिडिक्ट करें अगर हम पहले यह बन्दार लगाए तो इसका सही आंसर हम नहीं दे सकते है आपको इसका अंसर देने में बहुत कटन ही होगी आप एक काम करें इसका डारेक्ट आप आपर जाद कर लिए यह यह वेरी लॉंग टाइं ए यह लॉंग टाइम ऑप्शन सी गदो वाले साल कैसे होते हैं बहुत लंबे होते हैं कटते हैं ठीक है बिकदो वाली जिंदे कि जी रहे हैं उसमें तो इसको पिससे दियाद कर सकते हैं यह वैरी लॉंग टाइम अब हम बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 13 की और कोश्चन नमबर 13 है एन एनुवर कलेंडर विद पोजिशन साथ में दी गई हो ऐसा कलेंडर जिसकी नक्षचर की मतलब राहू यहां बैठा है के तु यहां बैठा है सनी की साय चल रही है मंगल हम पर काफी बैरेकित में हैं तो यह सुब हमारे नक्षत रहें उसकी जानकारी किस क्लेंडर में मिलती है उसको क्या कहते हैं ठीक है उसको बोलते हैं और मनक और मनक मतलब भी हमारा जो है यहां पर राइट आंसर होगा इसको बहुत है हिंदी में पंचांग जब भी कि यह साल आता है तो घर में क्या क्लेंडर लेगा फिरे पंचांग वाला यह कहते न बाकि प्रेल्ट कम्पनिय लरी में मिल जाते हैं यह होता है कि उसमें सभी फैस्टिवल होते हैं नक्षत की पूरी जानकारी होती है हर एक दिन पर एक डिराशी की डिटेल होती है कि वरस तो पंचांग बोलते हैं इसको पाउल मनक का मतलब क्या होता है पंचांग तो राइट हमारा क्या है बी कोश्चन नमर 14 है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की हम बात कर रहे हैं पार्टू में ठीक है कोश्चन नमबर 14 हमसे कर रहा है वान वू कैन यूज आइडर हैंड विद इजी ठीक है इसका मतलब यह हुआ जो दोनों हादों से sìsley काम कर सकता हो ठाश जो रखत्व कर सकता है ठीक है ऐसे विप्ति को हम क्या बोलेंगे तो A, B, C, D चार ऑप्शन दिये रहे हैं इसका ठीक है ऑप्शन ए है एमेच्योर एमेच्योर का मतलब होता है मनमोजी ठीक है जो अनिस्टेबल हो कभी आज उसने कोई काम कर लिया कर कोई काम कर लिया बी, B में आपका है MB-Dexter ठीक है MB-Dexter का जो मीनिंग होता है दोस्तों वो जो राइट आंसर है वो राइट आंसर बी है जो दोनों हाथों का यूज कर सकता है ठीक है option C में है MB-Dexter इसको बोलते है जल-थल-चल जो जल में भी चल सके और थल में भी चल सके बतलब जो दोनों तरफ रहता है जैसे मगरमच जल में भी रहता है और जमीन पर भी रह सकता है ऐसे बहुत सारे जीपयंतु हैं जो दोनों तरफ चल सकते हैं बट यहां पर वो यूज आइधर हैं बिर यह देखते की बात कर रहा है तो देखती का रही आज़ा होगा वह अब भी ठीक है दोस्तों देखे मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप एक एक को पूर इमानदारी से अटेंच कर रहे होंगे नंबर दे रहे होंगे और नेगेटी मार्टिंग में टीक है एडिस इस अठेट में पूरा ख्याव डिस ओर हो हो जहां पे की कानन को नहीं मादता हो जहां के कानन की कोई तब्लप नहीं हो फ़्लिया पहरा अ इसका मतलब छो होता है हांगाओा टेक है क्या होता है जो होता है तो हमें को जो जो बाइंखर दे रहा है वह जो जो पर बनो को पर बनगों वह जा पर जिससका जो मधिन मन वह बुट कर रहा है को ऐसी को मार के दिन नहां दूटirts पर बढ़ती गा रही है तो यह होता है अनार्थ की जो आयरी जो ट्यास-का मतलब होता है, और आपका इहमाल्ग मिलिशन्स का मतलब होता है मुस्रÁ्त यह हम मैख में बढ़ते हैं ज यह वहां वर्ड ह में काफी य्जफ करते हैं अब बढ़ते हैंlusion Party पार्ट फोर की वर दिखें पार्ट फोर में हम से कुछ इस तरह से बोलेगा sentence को हमको improve करना है ठीक है एक sentence देगा अगर हमको improve करना है यहां तो उसकी दिखेंबर फ्लैस का लगईगा तो वह बताना है यहां को despite of his hard work he is unable to succeed यहां जो despite है ना despite के साथ कॉफ नहीं लगाते हैं कभी यह प्यारत ना despite के साथ कभी भी पहले बात को आफ नहीं लगेगा simple despite आएगा ठीक है मसलब इसका right answer क्या होगा ए होगा ठीक है इस पाइट में अच्छी पहरे सी आफ लगा होता है despite का मतलब होता है विरोध करना क्रोध लगाना करना किसी के प्रति ठीक है यदि में आपकी जवे होता तो मैंने सही decision लिया होता इसका सही मिनिंग क्या है हिंदी में यह तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर हर चीज बिल्कुल fit है यहाँ पर improvement के कोई आवशक्ता नहीं है तो यहाँ पर right answer क्या होगा D no improvement question number 18 question number 18 में हमसे कहता है यहाँ पर coaching institute of Delhi are far more superior to Bhopal ठीक है यहाँ पर कह कर रहा है coaching institute of Delhi are far यह questions कई बार पूछा जा चुका है तो हम यहां बराबर के चीज वब करते हम यह सब को पता होगा तो coaching institute क्या है यहां पर बहु वचन है उल्गल है तो हम यहां दोज लदाएंगे दोज टी एच ओ एस ए दोज लगेगा तो right answer क्या होगा B दोज आफ भुपाद इस दा right answer B क्या है यहां पर हमारा right answer ठीके दोस्तो question number 19 question number 19 हम से बोलता है when he came to meet me I was playing tennis for three hour यहां time दिया है since or four का use present perfect tense में करते है अगें repeat कर रहा हूं यहां पर क्या दिया है time दिया है ठीक है और इसका दिया होता है वो क्या होता है present perfect tense में लेकिन यहां came है came जो क्या है past tense को denote कर रहा है indicate कर रहा है हमको कि came क्या past tense है हम यहां पर past perfect tense का use करेंगे किसका use करेंगे past perfect tense का use करेंगे past perfect tense में हम क्या लगाते हैं past perfect tense में दोस्तों हम लगाते हैं head plus beam तो हैड और बीन कहां पे लगा हुआ है हैड और बीन लगा हुआ है ओप्टिशन्स वी में तो राइट आशर क्या होगा इसका फाई हैं बीन नीकि ठीक है तो उम्मीद कर रहा हुआ कि आपको ये मॉक टेस्ट अच्छा लग रहा होगा आप इसको टेंड कर रहे होंगे किए जो सेंटेंस है यह सेंटेंस है इसमें जो भी रूल इस्तिमाल व्रेटों वह बहुत इंपोर्ट है जिसे आता है तो उसकी त्यारी सी छल रही है। अगर आप इसty little पॉस्ट करते निकालते हैं मेरे से घराइन्शर करते हैं अगर का अंस रैटा तो रैल में आपका English के rules काफी strong है बच्चो इसको नहीं आता वो इस rule को लिखेगा जरूर ध्यान से दिखेगा है राम एंड श्याम राम एंड श्याम दू नॉट राइप फिजिक्स डॉंट डे यह कोश्चन टैग का कोश्चन जो है यह कोश्चन जो है तो मतलब negative sense देती हो तो टैग हमेशा positive या affirmative में होगा ठीक है पहरा रूल तो यह आगया तो यहां पर जो आएगा यहां पर इस इसमें जो यूज होगा वो होगा भी options डू दे ठीक है राइड आंसर क्या होगा असमें डू दे होगा देखिए इसमें स्टर्टिंग में स्टेटम में नौड दिया नगिटिब सेंसी यह तो इसमें टैग जो डॉंट दे जो टैग में रखा है इसमें नहीं होगा कि वाद सिंपल होगा डू दे ठीक है तो रहे अंसे क्या होगा इसका 20 का भी ठीक है अब हम बढ़ते हैं questions number 21 की ओन प्रोपेंसिटी प्रोपेंसिटी का जो मतलब होता है वो हमसे स्नुनिमिस पूछ रहा है इसका सेम मेनिंग पूछ रहा है सेम अंटर नेट कूछ रहा हमसे क्या होगा ठीक है चाल ऑप्शन दिये ए बी सीडी options a dirt dirt का जो मेनिंग होता है वह होता है coming acme का मतलब होता है स्रवोच बिंदू ठीक है c का जो होता है inclinations का मतलब होता है जुका और condemnations का मतलब होता है आलोशना करना condemnations का मतलब होता है गुराई करना किसी की निल्दा करना तो प्रोपैंसिटी का मतलब होता है जुका तो इसका right answer क्या होगा सी सी जए राइट आंसवर ठीक है कोश्चन नमर ट्वटी टू से मिनीन निकाना हमको इसका भी से मढ़्या होगा सब टेज सब टेज वी बोलते हैं इसको ठीक है इसका जो हिंदी मीनीन होता है वो होता है किसी चीज को कमजोर करना बरबात करना ठीक है सब्सक्राइब करना मतलब बनाना जिसका मेनी नहीं हो सकता बी ऑप्शन से री पैंट का मतलब होता है पस्चाताब करना अपनी गलती को मांगना ठीक है सी जो होता है सी का जो मेनी होता है इन कैपेसिटेट ठीक है इसका जो मेनी होता है इसका मेनी होता है किसी जिशको वीक करना तो राइट अंसर क्या होगा सी ठीक है डी का जो मेनी होता है वो होता है नॉजी ठीक है पैंडेमोनी को जो होता है नॉजी तो 22 का जो राइट अंसर वो है से कॉष्चन नमबर 23 23 है साइट सी आई टीट वोता है इसको इसका मतल्ब होता है एक्जामपल उधारण ठीक है एक इसी दी चार आप्शन गी तो किसी ने कहाते हैं कोट का साई लगाए तreek hin इसके मत्दभ होता है कोट क्याता है उसके इसको इसके वे इसके ॉ 바at कर दिया कोटी संवी वाशेव में ठीक है इसको support करना एक होता है A, B, A, T, E तो उसको इससे relate मस्कारना यह A, B, E, T है इसका मतलब होता है किसी को support करना, किसी के तहरता करना A, B, C, T, चाल ओप्शन दिया है ए ओप्शन में दिया है इसका confiscate इसका मतलब होता है किसी इसको jump कर लेना किसी इसको arrest कर लेना, किसी इसको अपना ब्राम लेना जो ज़िए से इंडिका तरीके से B, Condiment का मस्कारना बुराई करना, D, का मस्कारना इसकी इसको delay कर देना postpone कर देना, D, का मस्कारना support, तो यहां पर right answer क्या होगा, D C, 25 है हमारे पास question का 25, यह वेडिये होगा, स्मॉक टैस का आखरी question से red dress, ठीक है न, red dress का मतलब होता है तुमारा rectify करना, किसी इसको correct करना, ठीक है, A, B, C, D, 4 option नहीं है, sand, put in, put right या complicate, तो इसका तो इसको right answer है, होगा, C, question number 2, 5 का right answer क्या है, put right, correct तो मतलब क्या होता है, right करना, किसी इसको tick करना, तो इसका जो यह right answer होगा, वो होगा C, मतलब उसको right कर देना, ठीक है दोस्तों, दोस्ते इसी के साथ हमारे mark test की 25 के 25 questions complete होते हैं, आपका जो भी score बनता है, जो भी final score बनेगा आपका, वो comment box में मुझे जरूर लिखें, ठीक है, और अगर यह video आपको पसंद आया, तो please, इसको like करना मत भूरिएगा, आपका score card आपके सामने हैं, आपके जो भी number, जो भी number आ रहे हैं, अगर 18 to 25 आपके marks आ रहे हैं, 18 से 25 questions के बीच में आपके number हैं, सही, तो आपके performance काफी outstanding है, high chances हैं आपके selections के, ठीक है, 16 to 18 हैं, तो excellence है, very good chances, 15 to 18 में हैं आपका very good, good but practice, सही तो है, लेकिं practice के आपको आभश्यक्ता है, 10 to 15 में आपका below average practice hard करिए, अगर 10 number से कम हैं आपके number, तो काफी condition काफी poor है, learn concept and practice hard regular, ठीक है, दोस्तों, यह था हमारा एक mock test, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह mock test पसंद आया होगा, अगर यह mock test आपको पसंद आया हो, तो please इसको like करना मत बोलिए, और comment box में अपने number मुझे को जरूर भेजना, मैं वेट करूँ है, आपके marks पा कि आपके number आए, और इस वीडियो को जो भी आपके friend हैं, competitions की त्यारी कर रहा हैं, उन तक भेजने का पूरा परियास करिए, क्लिक करिए, उनको भीजिए यह mock test, उनको भीजना जो competition की त्यारी कर रहे हूँ, उन्हीं फैंड तक यह video share करना, जो competition की त्यारी कर रहे हूँ, किसी CA वाले को, किसी medical का कोई त्यारी कर रहे है, medical की, LVS की reports कर रहे है, तो उसके लिए यह video अतना useful नहीं है, जितना ही आपके लिए है, ठीक है, इसमें मैंने वही question की त्यारी कर रहा हूँ, जो previous exam में कई पर पूछे गए हैं, और इस पर maximum focus करना, वाकैब में अगर आप week हैं, वाकैब सब को डर लगता है, याद नहीं होती है, तो एक playlist है इस चैनल के अंदर, पैजिस्ट वरी publications के नाम से, उस पर जाईए, उसमें कावी सरी वाकैब है, वाकैब को हमने निमोनिक method के द्वारा याद करा है, निमोनिक method है कैसा method होता है उसको याद करने का परियास करते हैं, foreign country में इस method को काफी बार यूज करा गया है, बनकि उसको adopt कर लिया गया है, अपना लिया गया है, वहाँ कर कोई भी वाकैब याद करी आती है, तो निमोनिक method के द्वारा ही याद करी आती है, और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप भी उ transparent हैं, जोगे exam हुए थे, उस सभी questions का, उस सभी world का उस book में collections है, वो समझायागे आपको, आप लेकिएगा, इसी के साथ मैंने तो आप स्यार गिदा, उन्नती competitions classes के कोई team के और से, आपको आपके आने वाले exam के लिए all the best, मिलता हूं ज़ल देख, नई mock test के साथ खन्यवर्पनाल